अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to Div fusion. आज हम टॉपिक पढ़ेंगे Mealy machine with transition tables. तो mealy machine हमारे पास क्या होती है पहले इसको देख लेते हैं। Mealy machine हमारे पास it is a collection of four things. जैसे हमने जो moore machine है उसके बारे में पढ़ा था कि उसमें पांच चीज़ें होती थी। कौन कौन सी होती थी? उसमें हमारे पास स्टार्ट स्टेट होती थी, इनपुट स्ट्रिंग्स, आउटपुट करेक्टर्स, इसके अलावा उसमें Transition table और आउटपुट टेबल था। लेकिन यहाँ पर हमारे पास क्या है, पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन है, लाइक डायाग्राम है हमारे पास, ठीक है। बाकी सब चीज़ें वही हैं। लाइक हमारे पास एक स्टार्ट स्टेट होगी, स्टार्ट स्टेट हमारे पास हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं, क्यू नोट से, और हमारे पास बाकी जितनी भी स्टेट्स हैं उसमें क्यू वन, क्यू टू, हमारे पास फाइनाइट सेट ऑफ स्टेट्स होंगी। इसके अलावा हमारे पास इनपुट करेक्टर्स होंगे जिनको हम ए बी सी से डिनोट कर रहे होंगे, और हमारे पास कुछ आउटपुट करेक्टर्स होंगे जो जिसको हम एक्स वाई जी भी कह सकते हैं या हम ज़ीरो वन कह सकते हैं, और हम मोस्टली जो है वो ज़ीरो वन ही यूज़ कर रहे होंगे। Then हमारे पास पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन आ जाती है जिसमें हमारे पास स्टेट्स होती हैं। स्टेट्स हमें पता है हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं, स्मॉल सर्कल से करते हैं, और उसमें से कुछ ना कुछ एजिस निकल रहे होते हैं। और जब हमारे पास एक स्टेट से दूसरे स्टेट में जाते हैं तो हम उसको हम Transition कहते हैं, और हमारे पास जो एजिस होते हैं वो Transition को ही बेसिकली शो कर रहे होते हैं। जब moore machine थी उसके अंदर हम स्टेट के अंदर दो चीज़ें लिखते थे, हम स्टेट का नेम और आउटपुट लिखते थे। लेकिन यहाँ पर हम क्या करेंगे, हम जो स्टेट है उसके अंदर सिर्फ स्टेट का नेम लिखेंगे और जो आउटपुट है वो हम एज के ऊपर लिख रहे होंगे। कहाँ पर? एज के ऊपर। फॉर एग्जांपल जैसे कि ये हमारे पास डायाग्राम है, ये एक स्टेट से दूसरे स्टेट तक जाने के लिए हमें ए को एक्सेप्ट करना पड़ रहा है और ए के साथ ही हमने आउटपुट बताई हुई है कि जब हम क्यू नोट से क्यू वन पे जाएंगे तो हमारी आउटपुट क्या होगी, हमारी आउटपुट ज़ीरो होगी, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर कहा हुआ है कि हर state, every state must have exactly one outgoing edge for each possible input letter. यहाँ पर इसे क्या मुराद है, लाइक हमारे पास ए की आउटपुट अगर ज़ीरो है तो इससे एज एक ही निकलेगा जिसकी ए की आउटपुट ज़ीरो होगी, ठीक। हम ये नहीं कह सकते कि ए ज़ीरो जो है वो क्यू वन पे भी जा रहा है और ए ज़ीरो जो है वो क्यू थ्री पे भी जा रहा है, ऐसा नहीं होगा, वो एक ही स्टेट की तरफ जा रहा होगा। इसके बाद हमारे पास इन्होंने लिखा है the edge we travel is determined by the input letter, while travelling on the edge we must print the output character. हमने कौन सी जगह पे जाना है वो हमें इनपुट लेटर बताएगा और वहाँ पर पहुँचने के बाद आ, क्या प्रिंट होगा वो हमें आउटपुट करेक्टर बता रहा होगा। तो यहाँ पर देखो हमारे पास क्या है, mealy machine की एक डायग्राम गिवन है। इस डायग्राम को देखते हैं एक दफ़ा। तो यहाँ पर सिंपल सेम वैसे ही डायग्राम है जैसे moore machine में बनाते हैं, लेकिन आउटपुट जो है इसकी वो एज के ऊपर लिखी हुई है। अब यहाँ पर इस वाले के अगर हम ऊपर देखें इस पार्ट के ऊपर, तो यहाँ पर क्या है, बस एक स्टेट क्यू टू है और एक स्टेट क्यू थ्री है, और क्यू टू से क्यू थ्री तक जाने के हमारे पास टू वेज हैं। एक तो हम ए के ज़रिए से जा सकते हैं और एक हम बी के ज़रिए से जा सकते हैं। जब हम ए से जाएंगे तो हमारे पास आउटपुट क्या आएगी, हमारे पास आउटपुट ज़ीरो आएगी, जबकि अगर हम बी से जाते हैं तो हमारे पास आउटपुट क्या आएगी, वन आएगी, ठीक है। तो हम इसको दो एजिस बनाने की जगह हम एक एज से भी लिख सकते हैं, लाइक this, ठीक है। हम यहाँ से सिंपली एक लाइन बना देते इस साइड पे और उसके ऊपर हम A zero comma B one लिख देते तो भी हमारी डायग्राम जो है वो करेक्ट होनी थी। अब यहाँ पर इसके बाद ये तो हमारे पास Mealy machine थी। बुक पे हमारे पास Transition table उन्होंने बना के नहीं दिखाया हुआ, लेकिन अगर इसकी एक्सरसाइज क्वेश्चन देखेंगे तो वहाँ पर उन्होंने Transition table के बारे में बताया हुआ है कि हम Transition table जो है Mealy machine का किस तरह से बनाते हैं। तो Mealy machines can also be defined by transition tables. Rows जो है उसकी और कॉलम्स, जितने भी उसकी रोज़ और कॉलम्स होंगी उसमें हम क्या लिखेंगे, नेम ऑफ स्टेट्स लिखेंगे। जो पहले हमारे पास Transition table था उसमें हम एक तरफ जो है वो स्टेट्स के नेम लिख रहे होते थे और इस साइड पे हम इनपुट लेटर्स लिख रहे होते थे, लेकिन यहाँ पर हमने दोनों साइड्स पे नेम ऑफ स्टेट्स लिखने हैं। Entry in the table is the label of the edge. अब हमने जो एंट्रीज करनी है वो क्या होगा, वो लेबल होगा जो एज के ऊपर है। फॉर एग्जांपल किस तरह से, अगर हम इस डायग्राम की बात करें, ये हमारे पास Mealy machine गिवन है, इसका अब हम Transition table देखते हैं। लाइक हमारे पास क्या कहा है उन्होंने कि जो कॉलम्स हैं उसमें हमारे पास क्या है कि नंबर नेम ऑफ स्टेट्स आएंगे। तो इधर मैं लिख दूंगी क्यू नॉट और हमारे पास कौन सी स्टेट है, क्यू वन। सिमिलरली यहाँ पर भी मैं क्यू नॉट और क्यू वन लिखूंगी। क्यू नॉट से क्यू नॉट तक जाने के लिए हमारे पास क्या हमने इनपुट की है, हमने ए इनपुट की है और हमारी उसकी आउटपुट क्या है, ज़ीरो आई है, तो हम इधर लिख देंगे ए ज़ीरो। और क्यू नॉट से क्यू वन पे जाने के लिए हमने कौन सा एज यूज़ किया है, हमने बी वन चूज़ किया है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे बी वन, बी वन। अब देखते हैं कि क्यू वन से जब हमने क्यू नॉट पे जाना है, क्यू वन से क्यू नॉट पे जाने के लिए हमने कौन सा वे चूज़ किया है, तो हमने ए वन यूज़ किया है, तो हम इधर लिख देंगे ए वन। और इसी तरह क्यू वन से अगर हमने क्यू वन पे ही आना है तो हम कौन सा एज यूज़ कर रहे हैं, बी ज़ीरो यूज़ कर रहे हैं, तो हम इधर लिख देंगे बी ज़ीरो। ये तो हमारे पास Transition table जो है Mealy machine का रेडी हो गया है। अब हमने मज़ीद क्वेश्चंस की कुछ प्रैक्टिस करके देखते हैं। हमारे एक्सरसाइज के क्वेश्चंस हैं, मैं वो सारे सॉल्व करके दिखाऊंगी आपको। तो यहाँ पर हमारे पास एक और क्वेश्चन है, दैट इज़ क्यू नॉट से हमारे पास क्यू वन पे जाने के लिए दो एजेस हैं, ए ज़ीरो और बी ज़ीरो। और इसी तरह हमारे पास क्यू वन से क्यू वन पे आने के कौन से एजेस हैं, A zero and B one. तो इसके अगर हम एक छोटी सी डायग्राम बना सकते थे, हमारे पास इतने एजेस निकालने की ज़रूरत नहीं थी, वो किस तरह से बना सकते थे वो आप मुझे बताएंगे। मैंने वैसे वो पीछे तरीका बताया है कि हम किस तरह से कर सकते हैं। हमारे पास एक एज जो है वो सिंपली क्या होना था, एक हमारे पास क्यू नॉट होनी थी और इसी तरह हमारे पास एक क्यू वन था और यहाँ से हमारे पास एक एज जाना था और एक हमारे पास एज ये जाना था, ठीक है।
और यहाँ पर हमारे पास कौन कौन सी इनपुट्स आनी थी, हमारे पास ए ज़ीरो लिखना था हमने, कोमा बी ज़ीरो, और सिमिलरली हमने इस वाले एज पे क्या लिखना था, हमने यही लिखना था A zero and comma B one, ठीक है। अ, अब यहाँ पर हम इस क्वेश्चन को सोल्व करते हैं, दैट इज़ दिस वन। हम सिंपली क्या करेंगे, फर्स्ट, अ, बॉक्स हम ऐसे ही छोड़ देंगे, देन हम क्यू नॉट लिखेंगे, हमारे पास कौन कौन सी स्टेट है, और हमारे पास क्यू वन है, और यही चीज़ हम इधर लिखेंगे Q naught and Q one. अब क्यू नॉट से क्यू नॉट पे जाने का कोई वे है तो कोई वे नहीं है, हम यहाँ पर सिंपली स्लैश डाल देंगे। और क्यू नॉट से क्यू वन पे जाने का वे है, यस, हमारे पास ए ज़ीरो है, एक मिनट, हमारे पास ए ज़ीरो है कोमा बी ज़ीरो, और हमारे पास क्यू वन से क्यू नॉट पे जाने का कोई वे नहीं है, और क्यू वन से क्यू वन पे जाने का कोई वे है तो यस है, that is A zero comma B one. तो ये हमारा इसका Transition table बन गया। हम सिंपली ये वाला जो एज है वो इधर लिख लिखेंगे और ये वाला एज जो है वो हम, अ, इधर लिखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं और हमारे पास ये डायग्राम गिवन है, अब इसका Transition table बना के देखते हैं। इसमें हमारे पास तीन स्टेट्स की ज़रूरत है, तो यहाँ पर मैं एक और ऐड कर लेती हूँ कॉलम और एक रो ऐड कर लेती हूँ, थोड़ा सा इधर मूव कर लेते हैं। अब यहाँ पर हमारे पास कौन कौन सी स्टेट है, हमारे पास क्यू ज़ीरो है, क्यू वन है एंड क्यू टू है। सिमिलरली हमारे पास आउटपुट्स, अ, यहाँ पर भी हम Q zero, Q one, Q two. अब ना हम इस टेबल को फिल करते हैं। अब यहाँ पर सबसे पहले हमारे पास क्या है, क्यू नॉट है। क्या क्यू नॉट से क्यू नॉट पे जाने का कोई वे है? यहाँ पर डायग्राम में हमें कोई लूप नज़र नहीं आ रही, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, हम इधर नल लिख देंगे। देन हमारे पास क्यू नॉट से क्यू वन पे जाना है हमने। क्यू नॉट से क्यू वन पे जाने के लिए कोई वे है तो यस बी, जब हम बी इनपुट करेंगे तो हम क्यू वन पे जा सकते हैं, और बी इनपुट करने से हमारे पास आउटपुट क्या आएगी, हमारे पास आउटपुट वन आएगी। क्यू नॉट से क्यू टू पे जाने के लिए हमारे पास कौन सा वे है, तो वो है B, A zero, A zero, ठीक है। देन हमारे पास यहाँ पर क्यू वन पे आ गए हम। अब क्यू वन से क्यू ज़ीरो पे जाने का कोई वे है तो क्यू वन से क्यू ज़ीरो की तरफ एक एज जा रहा है, डेट इज़ ए ज़ीरो, तो हम यहाँ पर लिख देंगे ए ज़ीरो। इसी तरह क्यू वन से क्यू वन पे जाने का कोई वे है तो कोई सेल्फ लूप नहीं है, तो हम यहाँ पर सिंपली नल लिख देंगे। और क्यू वन से क्यू टू पे जाने का कोई वे है तो यस बी ज़ीरो है, है ना, तो हम क्या करेंगे, हम इधर चले जाएंगे।
और लिख देंगे बी ज़ीरो। नेक्स्ट हमारे पास है क्यू टू। तो क्यू टू से अगर हम देखें क्यू नॉट पे जाने का कोई वे है तो yes that is A one. तो यहाँ पर हम लिख देंगे ए स्लैश वन। और क्यू टू से क्यू वन पे जाने का कोई वे है तो कोई भी हमारे पास एज नहीं है, तो हम यहाँ पर सिंपली नल लिख देंगे। और देन क्यू टू से क्यू टू पे जाने का कोई वे है यानी सेल्फ लूप है तो येस है, दैट इज़ बी वन। तो हम यहाँ पर लिख देंगे बी वन। ये हमारे पास mealy machine का Transition table बन चुका है। नेक्स्ट हमारे पास एक ही क्वेश्चन बचा है, तो मैं ये आप लोगों के लिए छोड़ रही हूँ। नेक्स्ट आप ये खुद सॉल्व करके देखना, और अगर ये आप लोगों से सॉल्व नहीं होता तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।